Hello everyone, welcome in my YouTube channel. आज हम लोग D.A.V Class-6 का Maths पढ़ेंगे। चैप्टर नंबर वन है और Worksheet-9 है। तो इसे हमें सिंप्लीफाई करना है। तो इस सिंप्लीफाई करने से पहले मैं आपको एक रूल बता देती हूँ जो डी मास का है। डी मास इस रूल के बारे में आपने पिछली क्लासेस में भी पढ़ा होगा। D for divide, M for multiply, A for add और एस फॉर सब्ट्रैक्ट। तो जब ऐसा कोई नंबर हमें सॉल्व करना होता है जिसमें बीच बीच में कोई अलग अलग साइन लगे होते हैं, तो सबसे पहले हम उसमें जो डिवाइड का साइन है उसको सॉल्व करेंगे, फिर मल्टीप्लाई का साइन को सॉल्व करेंगे, उसके बाद ऐड करेंगे, उसके बाद हम लास्ट में सब्ट्रैक्ट का साइन सॉल्व करेंगे। और एक चीज़ क्या है, ब्रैकेट। तो जो आपका ब्रैकेट होता है वो तीन टाइप का होता है। जो सिंपल ऐसा ब्रैकेट है इसे हम क्या कहेंगे, राउंड ब्रैकेट। और एक ब्रैकेट जो है आपका इस टाइप में होता है, इसे हम कर्ली ब्रैकेट कहेंगे। और उसके बाद जो ब्रैकेट होता है एक इस टाइप का, इसे हम स्क्वायर ब्रैकेट कहते हैं। ये ब्रैकेट इस तरह से होते हैं। कहीं भी क्वेश्चन में रहेगा तो ये ब्रैकेट इस तरह रहेंगे। सबसे पहले ये रहेगा, उसके ऊपर ये ब्रैकेट रहेगा, उसके बाहर से फिर सबसे लास्ट में ये ब्रैकेट रहेगा। तीन तरह के ब्रैकेट्स होते हैं। तो सबसे पहले हम अंदर वाला जो ब्रैकेट होता है राउंड ब्रैकेट, इसे सॉल्व करते हैं। उसके बाद फिर ये कर्ली ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं और उसके बाद फिर स्क्वायर ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं। तो पहले क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं। Twenty five plus fourteen divide five minus three. तो इसमें देखिए पहले यहाँ डी मास रूल के अनुसार से हमें पहले डिवाइड करना है, तो फोर्टीन का डिवाइड करना है, लेकिन यहाँ पे पहले ब्रैकेट है तो पहले हम ब्रैकेट के अंदर वाला सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम ब्रैकेट ओपन करेंगे सॉल्व करते करते, उसके बाद हम जो खुला हुआ है उस सबको सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले देखिए इसको ब्रैकेट को हम सॉल्व करते हैं। Twenty five plus fourteen divide five minus three हमारा कितना हो गया, टू। ठीक है, तो अब फोर्टीन और टू का जब डिवाइड करेंगे, twenty five plus fourteen upon two, तो टू का टेबल में ये सेवन बार में आ रहा है, टू सेवन जा फोर्टीन। अब हमारा क्या आ गया, ट्वेंटी फाइव प्लस सेवन, तो हमारा आंसर हो जाएगा क्या, फाइव और seven twelve, one three, thirty two. हमारा आंसर थर्टी टू होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब इसमें देखिए ब्रैकेट के अंदर है, ठीक है, और इसी के अंदर माइनस भी है और डिवाइड भी है। तो डी मास रूल के अनुसार से हम पहले क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। सिक्स, सिक्स को थ्री से डिवाइड करेंगे तो थ्री टू जा सिक्स होगा। Three minus five minus six upon three, ये थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, तो कितना हो गया, five three minus five minus two. अब ये कितना आ गया, थ्री माइनस फाइव में से टू जाएगा तो थ्री, हमारा आंसर हो जाएगा जीरो।
नेक्स्ट देखिए, अब देखिए यहाँ पर दो ब्रैकेट लगे हुए हैं, एक है स्क्वायर ब्रैकेट और उसके अंदर फिर है राउंड ब्रैकेट। तो पहले हम राउंड ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले राउंड ब्रैकेट, फिर करली ब्रैकेट और फिर स्क्वायर ब्रैकेट। तो करली ब्रैकेट है नहीं, इसलिए राउंड के बाद हम सीधे स्क्वायर ब्रैकेट को करेंगे। और राउंड ब्रैकेट में अब इसके अंदर भी हम पहले डिवाइड करेंगे, उसके बाद मल्टीप्लाई करेंगे। जो हमने डी मास पढ़ा था, डिवाइड, मल्टीप्लाई, ऐड और सब्ट्रैक्ट। इस डी मास फार्मूला को हमेशा याद रखिएगा, क्योंकि ये आपको हमेशा बड़ी क्लासों में भी, चाहे कितनी बड़ी क्लासें हो, मैथ सॉल्व करने में यही फार्मूला यूज़ होगा। Plus three into ten upon two, two one जा टू, टू फाइव जा टेन, thirty six minus twelve plus three five जा फिफ्टीन, थर्टी सिक्स माइनस ट्वेल्व और फिफ्टीन कितना हो गया, सेवन और टू, ट्वेंटी सेवन। हमारा आंसर क्या हो जाएगा, आप थर्टी सिक्स से हम ट्वेंटी सेवन माइनस करेंगे, इधर करके देखते हैं रफ, इधर रफ में सिक्स में सेवन नहीं गया, यहाँ से वन लिया, सिक्सटीन में सेवन गया तो नाइन। हमारा आंसर हो जाएगा क्या, हमारा answer nine. Next question number four, twenty minus three minus, फिर देखिए ये कर स्क्वायर ब्रैकेट है, seven minus curly bracket two plus round bracket. उसके बाद जो जितने ब्रैकेट जैसे खुलते हैं फिर उतने बार वो बंद भी होते हैं। ये नहीं कि आप सिर्फ लास्ट में एक ब्रैकेट लगा दीजिएगा, ऐसा नहीं होता है। तो सबसे पहले हम राउंड ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, फिर करली ब्रैकेट सॉल्व करना है और फिर स्क्वायर ब्रैकेट हमें सॉल्व करना है, क्योंकि इसका स्टेप ऐसा ही होता है, इसको इसी प्रकार से सॉल्व करना है। Minus two plus four minus three कितना हो गया, वन, सेवन माइनस अब टू प्लस वन थ्री, उसके बाद ट्वेंटी माइनस थ्री और सेवन माइनस थ्री कितना हो गया, फोर, माइनस फोर। आपका क्या हो गया, माइनस थ्री माइनस फोर, ये दोनों ऐड हो जाएंगे तो कितना हो जाएगा सेवन। तो ट्वेंटी में से सेवन माइनस होगा, आंसर आ जाएगा हमारा thirteen. Next question number five, अब इसमें भी देखिए पहले हम ये जो है राउंड ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे। Fifteen plus eighteen four plus sixteen में से फाइव गया तो इलेवन, Fifteen plus eighteen, four plus, एक मिनट बच्चों, यहाँ पर एक साइन छूट गया माइनस का, यहाँ पे माइनस होगा। तो फोर प्लस इलेवन कितना हो गया, फिफ्टीन, तो यहाँ इसमें फिफ्टीन माइनस हो जाएगा। अब हमारा हो गया fifteen plus eighteen minus fifteen three, यहाँ थ्री प्लस हो जाएगा। आंसर हमारा क्या हो गया, एटीन। नेक्स्ट देखिए twenty two minus one upon four, और उसके बाद यहाँ पर कुछ भी नहीं है, कुछ भी साइन नहीं है, इसका मतलब यहाँ पे ब्रैकेट, अगर ब्रैकेट के बाद यहाँ का डिजिट के बीच कोई साइन नहीं है तो इसका मतलब होता है यहाँ मल्टीप्लाई है। तो पहले हम अंदर का ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, round bracket, twenty two minus one upon four, sixteen minus, पहले क्या करना है हमें, डिवाइड करना है। डी माउस के अनुसार क्या करना है, पहले डिवाइड करना है। तो फोर, इसको हम इजी कर, eight by four plus two, twenty two minus one by four, sixteen, four one जा फोर, फोर टू जा एट, माइनस टू और टू प्लस हो जाएगा तो four, twenty two minus one upon four, sixteen में से फोर गया तो ट्वेल्व, और यहाँ पर क्या है, मल्टीप्लाई है, फोर वन जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व। अब ट्वेंटी टू में से थ्री माइनस करेंगे तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, नाइनटीन, नाइनटीन आंसर हमारा हो गया। क्वेश्चन नंबर सेवन, अब इसमें हम पहले राउंड ब्रैकेट सॉल्व करेंगे। देखिए राउंड ब्रैकेट, चलिए स्टेप वाइज करते हैं इसको। Eighteen minus eighteen minus eighteen minus eighteen minus eighteen कितना हो गया, ज़ीरो, तो यहाँ पे ज़ीरो हो गया। और उसके बाद जब ये ब्रैकेट यहाँ पे तो ज़ीरो हो गया, यहाँ माइनस है, उसके बाद क्या है, यहाँ एटीन है, एटीन माइनस एटीन माइनस, अब ये एटीन और एटीन माइनस होकर ये क्या हो गया, ज़ीरो हो गया। फिर देखिए अब ये ब्रैकेट से बाहर आएगा एटीन माइनस एटीन, तो हमारा आंसर क्या हो गया, ज़ीरो।
Question number eight, one hundred fifty minus seventy minus sixty minus thirty plus twenty minus ten. One hundred fifty minus seventy minus sixty minus, अभी थर्टी और ट्वेंटी कितना हो गया ऐड करेंगे तो फिफ्टी, ठीक है, minus ten. One hundred fifty minus seventy minus sixty में से फिफ्टी गया तो टेन, माइनस टेन और ये वाला माइनस टेन। अब कितना आ गया, one hundred fifty minus seventy, ten और टेन ऐड हो जाएंगे, क्यों? क्योंकि दोनों के साइन सेम है, माइनस माइनस टेन है, ट्वेंटी हो जाएगा। वन हंड्रेड फिफ्टी माइनस ये कितना हो गया हमारा, सेवेंटी में से ट्वेंटी गया तो फिफ्टी। अब वन हंड्रेड फिफ्टी में से फिफ्टी माइनस हुआ तो कितना आंसर आ गया हमारा, हमारा आंसर हो गया हंड्रेड। तो आपका ये वर्कशीट नंबर नाइन कंप्लीट हो गया। आपको वीडियो अच्छी लगी, क्वेश्चन समझ में आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें। Thanks for watching.